नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और cm yogi आज महोबा दौरे पर हैं। इस दौरान नितिन गडकरी साथ ही cm yogi महोबा सहित बुंदेलखंड को 3500 करोड़ रुपए के 9 परियोजनाओं का सौगात देंगे। इस दौरान NHAI के 2 प्रोजेक्ट का भी लोकार्पण और 7 प्रोजेक्ट का केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी और cm yogi शिलान्यास भी करेंगे। साथ ही राष्ट्रीय राजमार्ग में बता दें कि 63.75 करोड़ की किराड़ी रेलवे क्रॉसिंग और साथ ही 78.5 करोड़ का सपा रेलवे क्रॉसिंग सहित 50.77 करोड़ का लागत की माउंटेन ओवर ब्रिज का शिलान्यास किया जाएगा। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने 2 दिवसीय दौरे पर गोरखपुर पर है और इस दौरान उन्होंने पहले दिन सबसे पहले बरसातपुर स्थित एक मैरिज लॉज में भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों के साथ बैठक की और उन्हें सम्मानित भी किया है। वहीं कौड़ीराम बांसगांव लोकसभा क्षेत्र में सांसद खेल स्पर्धा के सम्मान कार्यक्रम में भी विजेता बच्चों को उन्होंने पुरस्कार देकर सम्मानित किया है। इसके बाद जीरो के अंकुर उद्योग स्टील प्लांट का उद्घाटन उन्होंने किया है। साथ ही मंदिर भ्रमण के बाद गोरखनाथ मंदिर परिसर में जनता दर्शन कार्यक्रम में भी cm yogi पहुंचे थे और इस दौरान विभिन्न जिलों से आए हुए 400 लोगों को एक एक कर सभी की समस्याओं को सुनकर उन सभी की समस्याओं के मौके पर मौजूद संबंधित अधिकारियों को जल्द से जल्द मामले में निस्तारण करने के आदेश भी देते नजर आए। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव सीतापुर के बता दें कि महमूदाबाद पोखरा कला गांव में स्वर्गीय महेंद्र वर्मा पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष के प्रतिमा का अनावरण करते हुए नजर आए हैं और साथ ही जनसभा को भी उन्होंने संबोधित किया। इस कार्यक्रम में बीजेपी के कई दिग्गज नेता ने सपा का दामन थामा है। वहीं बसपा के वर्तमान बीजेपी विधायक के बड़े भाई बता दें कि प्रमोद वर्मा अपने समर्थकों के साथ सपा का दामन थामते नजर आए। वहीं पूर्व विधायक रामपाल यादव ने अपने समर्थकों के साथ पुराने घर सपा में वापसी की है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की मौजूदगी में सभी लोग सपा में शामिल होते हुए नजर आए हैं।
का ही निकला नहीं, वो भारतीय जनता पार्टी का ही पैसा था। और उसके बाद कोई भी जगह नहीं छोड़ी जहां छापा ना मारा हो। चुनाव से पहले कैसे बदनाम किया जाए, उसकी रणनीति भारतीय जनता पार्टी की थी और भारतीय जनता पार्टी बीएसपी से मिली हुई थी। बीएसपी के प्रत्याशी ऐसे तय किए गए जिससे समाजवादी पार्टी का नुकसान हो। क्या महमूदाबाद की बात ये ठीक नहीं है क्या? आपके सीतापुर शहर की बात ये ठीक नहीं है क्या? और भी विधानसभाओं की मैं आप बता सकता हूं। इसलिए ये छापे केवल राजनीतिक हैं, केवल।
केवल।
कासगंज विश्व हिंदू परिषद के फायर ब्रांड नेत्री साध्वी प्राची और साथ ही ठाकुर देवकी नंदन महाराज भगवान विराह के पावन धारा कासगंज में पहुंचे और जहां उन्होंने मातृशक्ति सम्मेलन में शिरकत की। यहां उन्होंने मोदी योगी के 2024 तक हिंदू राष्ट्र घोषित करने और सनातन धर्म में बेटी बेटियों को सनातनियों के साथ शादी करने को कहा है। और साथ ही इस दौरान इस सम्मेलन में वे संबोधित करते हुए उन्होंने तमाम और बातें कही है और हिंदुओं की लड़कियों को श्रद्धा नहीं बनने की अपील करती नजर आई।
बहुत बार मुझे आने का मौका मिला, लेकिन अब की बार जो मैंने उपस्थिति देखी, संयम देखा महिलाओं का, बहुत गजब का संयम है और सब चारों ओर से एक ही आवाज आ रही है कि जल्दी से हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र घोषित हो जाए।
यूपी के शाहजहांपुर में दबंगों ने भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चा सदर मंडल के उपाध्यक्ष जगदीश सिंह के कार्यालय में घुसकर तोड़फोड़ किया है और साथ ही वहां लगे यूपी के सीएम और वित्त मंत्री के पोस्टर को भी फाड़ दिया है। इस दुर्घटना के बाद से शिकायत पीड़ित जगदीश ने सदर थाने में इसकी शिकायत की है और पुलिस को शिकायत पत्र में ओबीसी मोर्चा सदर मंडल के उपाध्यक्ष जगदीश सिंह ने बताया है कि मोहल्ला तारीन टिकली में अपने खाली पड़े मकान पर उन्होंने अपना कार्यक्रम बना रखा था, कार्यालय बना रखा था और साथ ही मोहल्ले के ही रहने वाले दबंग किस्म के अनुज सिंह और साथ ही सुनील सिंह और एक अज्ञात व्यक्ति उनके कार्यालय में घुसकर दिन दहाड़े तोड़फोड़ करते नजर आए हैं। उन्होंने बताया है कि वहां रखी कुर्सियां, मेज और साथ ही तलख से लेकर सब चीजों को तोड़ा गया है और पीड़ित ने पुलिस को दी शिकायत पत्र में लिखा है कि यूपी के मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री के पोस्टर को भी दबंगों ने फाड़ दिया है।
मामला पूरा आपको ऑफिस के भारतीय जनता पार्टी का लेकर हुआ है।
ये 89 से भारतीय जनता पार्टी से हम जुड़े हुए हैं, सेवा कर रहे हैं। उसमें सदर मंडल उपाध्यक्ष पद है हमारे पास और उसके हिस्से काम करते चले आ रहे हैं। एक हमारा घर के बराबर में प्लाट पड़ा हुआ है मेरा, जिसमें भाजपा का कार्यालय हमने बना रखा है, मीटिंग वगैरह उसमें करते हैं।
शाहजहांपुर में एक गांव में उस समय सनसनी फैल गई जब युवक का शव पेड़ से लटकता हुआ मिला है। बताया जा रहा है कि लड़की के छेड़छाड़ के मामले में लड़की के घर वालों ने मृतक युवक के बता दें कि खिलाफ थाने में तहरीर दी थी, जिसके चलते पुलिस ने आरोपी के चाचा को हिरासत में ले लिया था। वहीं मृतक युवक के घर वालों का आरोप है कि इसी रंजिश में 3 लोगों ने मिलकर उसकी हत्या कर उसके शव को पेड़ से लटका दिया है। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं इस मामले में पुलिस गहराई से छानबीन करती नजर आ रही है।
ये बच्चे का निकल ऐसो तो इनकी लड़की ने कोई दिन दहाड़ा या यहाँ पे बता रहे पकड़ा और वो दुनियादारी वो बातचीत कर रहे हैं। अब यहाँ से जाकर फिर थाने में रिपोर्ट लगाई यही विकास ने।
किसने पकड़ा? अच्छा।
और उसके बाद ये जाकर थाने में रिपोर्ट, शाम को पुलिस आई, घर तक लड़का रहा ये विकास।
ये सोची समझी एक साजिश है। रात में पुलिस आई थी तो ये लड़का घर से फरार हो गया था। पुलिस वालों ने फ़ोन किया तो घर वालों ने कहा कि हम सुबह इसको थाने में आप लोगों के सामने लाएंगे। तो उसके बाद में ये गांव के लोग इसके साथ दोस्त थे जो चंद्रपाल, जो इनके काफ़ी करीबी दोस्त थे, और सुनने में यह आ रहा था कि 80,000 रुपये इनके पास भी थे।
आगरा थाना के शाहगंज खेड़िया मोड़ राधेवाली गली नगला पुलिया में मासूम बच्ची का शव बरामद किया गया है। बता दें कि बताया जा रहा है कि बच्ची के साथ हैवानियत की गई है और इस दौरान आरोपी मौके से फरार हो गया है, जिसकी तलाश में पुलिस लगातार जुटी हुई है।
हाँ सर, सुबह एक बच्ची थी नगला पुलिया की, वो सुबह शौच के लिए आई थी सुबह 5 बजे। तो यहाँ बता रहे कि अज्ञात व्यक्ति था, वो बच्ची जो शौचालय के लिए गई थी उधर, और पीछे झाड़ियों में एक बंदा ले गया, उसने उसके साथ बलात्कार किया है।
उसे इलाज के लिए हॉस्पिटल भेज दिया गया है। पुलिस बल मौके पर मौजूद है, घटनास्थल निरीक्षण किया जा रहा है और उसके आने जाने के रूट को आइडेंटिफाई किया जा रहा है। कुल 6 टीमें बनाकर उसके पतारसी में लगा दी गई हैं।
अलीगढ़ में मामूली कहासुनी को लेकर दोनों पक्ष आमने सामने भिड़ गए हैं। बता दें कि मामूली बात को लेकर दोनों पक्षों के बीच जमकर लाठी डंडे चले हैं। वहीं मारपीट का वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मारपीट की घटना के बाद से मौके पर पहुंची स्थानीय पुलिस ने मामले को शांत कराया है। और अलीगढ़ का ये पूरा मामला आप देखिए तस्वीरों में किस तरीके से मारपीट की जा रही है और पुलिस इस मामले की अब तफ्तीश में जुटी हुई है। बता दें कि इस मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। और साथ ही बता दें कि अलीगढ़ का ये पूरा मामला जहां पर दो पक्षों में मारपीट हुई है और इस दौरान काफी लाठी डंडे भी चले हैं और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी खूब वायरल हो रहा है। श्रावस्ती में साइबर ठगी जनपद में ही बता दें कि फलते फूलते नजर आ रहे हैं। बता दें कि साइबर ठगों ने एक युवक को अपना निशाना बनाया है और दरअसल ये युवक ने ऑनलाइन कपड़े खरीदे थे और पैसे वापस पाने के चक्कर में इसके साथ इस ठगी की घटना को अंजाम दिया गया है।
कहाँ निवास करते हैं?
भोजपुर।
क्या हुआ था आज दोपहर में?
आज दोपहर में मीशो से हम एक कपड़ा मंगाए थे, उसको रिटर्न करना था हमको।
जी। हम्म।
ऑनलाइन हम ऐप नंबर ढूंढे, फ़ोन मिलाए, इसके बाद उसने कहा कि आवाज़ नहीं आ रही है, हम इधर से कॉल बैक कर रहे हैं।
हम्म।
कॉल बैक हुआ उधर से, उसने कहा कि कितने का लिए थे, हमने बताया। तो उसने कहा ठीक है, आपके अकाउंट कैसे कैश लिए थे कि उस ऑनलाइन? तो हमने कहा नहीं कैश दिए थे। तो कहा ठीक है, पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहा है।
श्रावस्ती का ये पूरा मामला जहां पर साइबर ठगों के हौसले काफी बुलंद नजर आ रहे हैं और इस दौरान एक युवक को निशाना बनाया गया और साथ ही पैसे देने के लालच को लेकर उस युवक से ठगी की गई है। बता दें कि इस युवक ने ऑनलाइन शॉपिंग की थी और इस दौरान युवक को इन साइबर ठगों ने अपना निशाना बनाया और साथ ही पैसे वापस देने के नाम पर इनके अकाउंट से जितने पैसे थे वो निकाल लिए गए हैं। पुलिस इस मामले की तफ्तीश में जुटी हुई है और बता दें कि श्रावस्ती में साइबर ठगों का जो साइबर ठग है वो फलते फूलते नजर आ रहे हैं। और साथ ही बता दें कि ये साइबर ठग जो है ये एक युवक को निशाना बनाते हुए नजर आते हैं और इस दौरान इस युवक से ऑनलाइन कपड़े खरीदता है ये युवक और इससे पैसे वापस पाने के चक्कर में ये ठगी को अंजाम दी जाती है। ललितपुर में चल रहे मिनी नाइट टूर्नामेंट में चौथे दिन 4 मैच खेले गए हैं, जिसमें रात में चारों मैचों के बाद से लिंग मैच समाप्त हो गया है। साथ ही टीम अब क्वार्टर खेलेगी और साथ ही जहां चारों की संख्या में दर्शक पहुंच रहे हैं और साथ ही नाइट टूर्नामेंट का लुत्फ उठा रहे हैं। आपको बता दें कि अजीज कुरैशी एडवोकेट बता दें कि याद में सदन ट्रॉफी द्वारा द्वितीय मिनी नाइट टूर्नामेंट खेला गया है। कानपुर का होली का मेला आज़ादी के दीवानों की याद में मनाया जाता है। स्वतंत्रता आंदोलन चरम सीमा पर था। वहीं सन 1972 में ब्रिटिश सरकार के तत्कालीन जिलाधिकारी कानपुर में ही होली खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया था। वही बता दें कि हटिया के नव युवकों ने यह तय किया था कि यह हमारी धार्मिक त्यौहार है, इसे हम हर्षोल्लास के साथ मनाएंगे। देश आज़ाद हुआ और सन 1947 में लेकर कानपुर के हटिया में आज़ादी का झंडा सन 1942 में होली में हटिया रजपुर बाबू पार्क में क्षेत्रीय नवयुवक बाबू गुलाब चंद्र सेठ के नेतृत्व में इकट्ठा हुए और तिरंगा फहराते हुए भारत माता की जयकारों के साथ आजाद हुए और साथ ही जय घोष के साथ रंग खेलने का प्रारंभ किया गया।
देखिए, कानपुर के जो होली के जो त्यौहार जो कानपुर शहर में सबसे एक अलग तरीके से हम लोग मनाते हैं। आज जो कानपुर के होली के अवसर पर सबसे महत्वपूर्ण पर्व है जो हटिया होली मेला का अभी शुभारंभ होने वाला है और आज दिन भर कानपुर के लोग होली खेलेंगे। उसके बाद दोपहर में सरसैया घाट पर होली गंगा मेला और गंगा होली मिलन का भी कार्यक्रम का आयोजन होगा।
की होली खेली जाती है। इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि भी है, लेकिन ये गौरव का विषय है कि कानपुर वासी उस ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को आगे बढ़ाए हुए हैं।
कानपुर में बता दें कि ये तस्वीर आप देख रहे हैं कानपुर की, जहां पर गंगा मेला का त्यौहार काफ़ी धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। और देखिए किस तरीके से यहां से दूर दूर से लोग इस मेले में पहुंच रहे हैं। और साथ ही देखिए किस तरीके से बैंड बाजे के साथ इस मेले की शुरुआत की गई और काफ़ी लोगों में इस मेले को लेकर उत्साह देखने को मिलता है। और इस मेले के पीछे भी एक अलग कहानी है। बता दें आपको कि कानपुर में होली का मेला आज़ादी के दीवानों की याद में मनाया जाता है। और साथ ही बता दें कि 1972 में जब ब्रिटिश सरकार के तत्कालीन जिलाधिकारी कानपुर में होली खेलने के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया था, तब हटिया के नवयुवकों ने यह तय किया था कि यह हमारा धार्मिक त्यौहार है, हम इसे हर्ष और उल्लास के साथ मनाएंगे। और तब से अब तक इस त्यौहार को काफ़ी हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। और ये तस्वीर कानपुर के गंगा मेले की, जहां पर काफ़ी देखिए किस तरीके से एक अलग रौनक देखने को मिल रही है। बैंड बाजे के साथ इस मेले की शुरुआत की जाती है और लोग यहाँ काफ़ी दूर से इस मेले में शिरकत करने के लिए आते हैं। आगरा में आज निर्यात नीति 2019 के अंतर्गत कृषि निर्यात को बढ़ावा देने के लिए प्रगतिशील बता दें कि कृषकों के द्वारा FPO और साथ ही FCC निर्यातों को और साथ ही अन्य हितधारकों की क्षमता निर्माण करने को लेकर एक दिवसीय कार्यशाला गोष्ठी का आयोजन किया गया। इस गोष्ठी में अधिकारियों के साथ किसानों की बैठक हुई। uttar pradesh के कृषि निर्यात बता दें कि नीति 2019 के तहत बैठक आयोजित की गई। अधिकारियों ने किसानों को उनकी समस्याओं को सुना है और ये तस्वीर जहां पर किसानों की समस्याओं को सुना जा रहा है, उसकी समस्याओं के समाधान की बात पर चर्चा की जा रही है। आगरा में आज निर्यात नीति 2019 के अंतर्गत कृषि निर्यात को बढ़ावा देने के लिए ये प्रगतिशील कृषकों के द्वारा ये बैठक की गई थी।
आदरणीय कमिश्नर साहब की अध्यक्षता में एक दिवसीय कार्यशाला आयोजित की गई है। ये uttar pradesh कृषि निर्यात नीति 2019 के जो स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे किसान हैं, FPO हैं और निर्यातक हैं हमारे, इनके लिए जो हमारी नीति जो है और नीति में जो बहुत सारे निर्यात प्रोत्साहन हैं, उनका लाभ हमारे FPO, किसानों और निर्यातकों के पास कैसे पहुंचे, इसके लिए आयोजित की गई है। और जब हमारा निर्यात बढ़ेगा तो किसानों को मंडी में अपने उत्पाद का अच्छा भाव मिलेगा।
और बता दें कि आगरा में एक दिवसीय कार्यशाला गोष्ठी का आयोजन किया गया था। इस गोष्ठी में अधिकारियों के साथ किसानों भी मौजूद रहे थे और इस बैठक में तमाम चीजों पर चर्चा की गई है। साथ ही बता दें कि प्रदेश के कृषि निर्यात नीति 2019 के तहत ये बैठक का आयोजन किया गया था, जिसमें अधिकारियों के साथ किसान भी मौजूद थे और किसान की जो तमाम समस्याएं होती है उस पर विचार विमर्श किया गया है। उसको जल्द से जल्द समाधान करने की कोशिश लगातार अधिकारियों की तरफ से की जाती है। और इस बैठक के द्वारा, इस गोष्ठी के द्वारा इन समस्याओं को बारीकी से जानने की कोशिश की गई और साथ ही किसानों को और क्या कुछ समस्या हो रही है और इस समस्या से वे कैसे जूझते नजर आते हैं, इसको लेकर किसान अपनी बात रखते हुए नजर आए। झांसी जिले के मोठ तहसील के अंतर्गत आने वाले ग्राम बता दें कि सेना के राशन विक्रेता चुंगल किशोर ने अपने आरोप लगाया है कि राशन विक्रेताओं की दुकान पर शासन द्वारा होम डिलीवरी की योजना बनाई गई है, जिसके अंतर्गत ठेकेदार द्वारा राशन की दुकानों तक पहुंचना था, लेकिन ठेकेदार की लापरवाही इस कदर है कि ना तो दुकानों तक राशन पहुंचता है और ना ही वह तौल कर दुकानदारों को राशन दे रहा है। राशन विक्रेता का आरोप है कि वे जमकर घटौला, बता दें कि जमकर इस दौरान वे आरोप लगाते हुए नजर आए हैं और घोटाले करते हुए नजर आए। साथ ही राशन विक्रेताओं ने यहां तक कहा है कि मंडी में लगे धर्म कांटे से भी तौल करने के लिए राशन देने के लिए अपील की जाती है, तब ये राशन दिया जाता है।
समस्या जो है सर, हमारे होम डिलीवरी है सर, यहाँ माल नहीं, होम डिलीवरी नहीं करते, यहाँ पे देते हैं माल अपने जी।
किस चीज़ की?
कंट्रोल का माल आता है FCI का, हम कोटेदार है सर।
आप कौन है? क्या समस्या है?
समस्या जो है सर कि अपना कांटे लेके आए जी, कह रहा इस कांटे से देंगे हम, नहीं तो नहीं देंगे हम।
तो कांटे से क्या प्रॉब्लम हो रही है आपको, क्या शक है?
सर हम कंट्रोल धर्म कांटा है ना मंडी वाला, उसकी हमने पर्ची कटवाई हुई है।
और राशन विक्रेता बता दें कि जुगल किशोर यह आरोप लगाते हुए नजर आए हैं, राशन विक्रेताओं की दुकान पर राशन द्वारा होम डिलीवरी की योजना बनाई गई थी, जिसके अंतर्गत ठेकेदार द्वारा राशन की दुकानों तक पहुंचाना था, लेकिन ठेकेदार की लापरवाही सामने आई है और इसको लेकर वे अपनी बात रखते हुए नजर आए और साथ ही ठेकेदार पर तमाम आरोप लगाते हुए नजर आए। उनका ये कहना है कि ना तो दुकानों तक राशन पहुंचता है और ना ही वो राशन तौल कर आगे दिया जाता है। साथ ही राशन विक्रेताओं का ये भी आरोप है कि वे जमकर बता दें कि घोटाले करते हैं और उन्हें अब तक प्रशासन रोक नहीं पाई है। राशन विक्रेताओं ने ये भी कहा है कि मंडी में लगे जो धर्म कांटा है उसे भी तोड़ने के लिए अपील की जाती है, तभी जाकर उससे तोला जाता है। श्रावस्ती में नशा तस्करों पर पुलिस की धरपकड़ जारी है। यहां पर 250 ग्राम अवैध चरस के साथ पुलिस ने एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि अपने शौक पूरा करने के लिए अंतर्राज्यीय पद्य जिलों में श्रावस्ती में अवैध चरस करता था, जिसके बाद से आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
और श्रावस्ती में लगातार नशा तस्करों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस प्रशासन सख्त से सख्त कार्रवाई करती हुई नजर आई है। और बता दें कि इस दौरान नशा तस्करों को पकड़ने के लिए, धरपकड़ के लिए लगातार पुलिस की तरफ से अलग अलग तरीके की मुहिम भी चलाई गई है। यहाँ पर बता दें कि पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए 250 ग्राम के अवैध चरस के साथ एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। उससे पूछताछ की जा रही है और जब उससे पूछा गया कि आप ये नशा क्यों करते, मतलब नशा चरस को क्यों बेचते हैं, अवैध चरस को, तो उनका ये कहना था कि हम शौक के लिए इस काम को करते हैं। जिसके बाद से प्रशासन इस मामले को लेकर कार्रवाई करती हुई नजर आई है। और साथ ही बता दें कि नशा तस्करों पर प्रशासन लगाम लगाती हुई नजर आ रही है। और श्रावस्ती की ये तस्वीर जहां पर नशा तस्करों पर पुलिस की ये कार्रवाई सामने आई, जहां पर अभियुक्त को एक गिरफ्तार किया गया और साथ ही 250 ग्राम अवैध चरस के साथ इस अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है। और इस दौरान उससे जब पूछताछ की गई तो उसने ये कहा है कि शौक पूरा करने के लिए वे अंतर्राज्यीय पदीय जिलों में श्रावस्ती में अवैध चरस करता था, जिसके बाद से पुलिस की गिरफ्त में है अभियुक्त अभी और उससे पूछताछ लगातार जारी है। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।